नमस्ते प्यारे बच्चों, हिंदी की क्लास में आपका स्वागत है। मैं हूँ राशि मैम। आज हम हिंदी की क्लास में कुछ नया पढ़ने वाले हैं। हमने जो अक्षर और व्यंजन यानी स्वर और व्यंजन जो पढ़े हैं यानी अक्षर, उन्हें चिपका के, उन्हें जोड़ के शब्द बनाना सीखेंगे। दो अक्षरों को चिपका के हम शब्द बनाएँगे। इनको हम बोलेंगे दो अक्षर वाले शब्द। दो अक्षर वाले शब्द। चलो देखते हैं ये कैसे बनते हैं। ये बहुत आसान है। देखो ये कौन सा अक्षर है? घ। और ये है र। जब हम घ और र को मिला देंगे तो बन जाएगा घर। घ र घर। ये है ब, ये अक्षर है स। ब और स को जब मिला देंगे तो बन जाएगा ब स। घर, ब स, बस। ये है क और ये है प। क और प को मिला के बन गया कप। क प्लस प कप। ये है फ, ये है ल। फ प्लस ल को मिला के बन गया फ ल। कप कप। फ ल फल। ये अक्षर है ह और ये है ल। ह और ल को प्लस किया तो बन गया हल। हल। ये है र, ये है थ। र और थ को प्लस किया तो बन गया रथ। रथ। हल एवं रथ। ज, ये है ज और ये रहा ग। ज और ग मिला के बन गया जग। ये रहा न और ये रहा ल। न और ल मिल गया और बन गया नल। नल। जग जग, न ल नल।
ये है ज और ये क्या है? ल। ज और ल को मिला के बन गया जल। जल जल। ये है थ, ये है ल। थ और ल को मिला के बन गया थ ल। थल मतलब ज़मीन, थल। जल मतलब पानी। ये है जल, ज और ल, जल। थ और ल, थल। ये लिखा है न, र। न, र। न और र को मिल गया, बना के बनता है नर। नर यानी कि एक मैन मैन, ओके। ये है स, ये है र, सर। स और र को मिला के बनता है सर। सर यानी के फोरहेड या हेड। नर, अब इसे पढ़ो, सर सर। ये रहा ट और ब। ट और ब को चिपकाया और बन गया ट ब, टब। ये रहा र, स। र और स मिलके बना रस रस। रस यानी जूस, मीठा मीठा रस। यह टब और ये रस। तो जो इन अक्षर शब्दों को आप धीरे धीरे पहचानना सीख जाइए, पढ़ना सीख जाइए और बिल्कुल मत घबराइए, आपको ये बहुत आसानी से आ जाएगा। अभी हम नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखिए।